नमस्कार, मैं हूं अंजलि इस्टवाल। शाम 6 बजे की खबरों में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं चुनावों की सरगर्मियों के साथ। Congress नेता राहुल गांधी ने आज उत्तराखंड के उधमसिंह नगर में प्रधानमंत्री मोदी को फिर से निशाने पर लिया। राहुल गांधी ने कहा कि यूपीए की सरकार के वक्त भारत का नेतृत्व एक प्रधानमंत्री ने किया था, लेकिन आज के भारत का नेतृत्व एक राजा कर रहा है जो सिर्फ फैसले लेता है और किसी की नहीं सुनता।
देश का मजदूर दिल्ली से, बेंगलोर से, मुंबई से उत्तर प्रदेश, बिहार की ओर जा रहा था।
राहुल गांधी ने कहा कि प्रधानमंत्री को सबके लिए काम करना चाहिए।
BJP कहां थी?
राहुल गांधी के मुताबिक उन्होंने करीब एक साल तक किसानों की अनदेखी की।
घर में
साथ ही उन्होंने किसानों को बधाई देते हुए कहा कि किसान तीनों कानूनों के खिलाफ पहाड़ जैसे खड़े रहे और सरकार को सच्चाई दिखाई।
Congress पार्टी ने मदद की। हिंदुस्तान के सबसे बड़े अरबपतियों का टैक्स माफ किया। मैं पूछता हूं, उत्तराखंड की जनता का कितना टैक्स माफ किया? उधर नरेंद्र मोदी जी, उनको प्रधानमंत्री कहा जाता है। प्रधानमंत्री जनता से बात करते हैं, प्रधानमंत्री जनता की आवाज सुनता है। नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं है, नरेंद्र मोदी जी 21वीं सदी के राजा हैं। हमें वो व्यक्ति चाहिए जो जनता के बीच में जाए, आंधी तूफान में, बारिश में जनता के बीच में जाए, जनता से बात करे, जनता से गले लगे, जनता से पूछे जनता की कठिनाई क्या है और जनता की बात सुनकर काम करे। वैसा चीफ मिनिस्टर Congress पार्टी आपको देगी। एक साल हिंदुस्तान के किसान खड़े थे, नरेंद्र मोदी जी ने उनसे बात तक नहीं की, बात तक नहीं की, उनसे पूछा भी नहीं। नरेंद्र मोदी जी के दरवाजे हिंदुस्तान के किसानों के लिए बंद थे। ऐसी सरकार Congress पार्टी कभी नहीं चला सकती है। हमारा चीफ मिनिस्टर, हमारे मंत्री, इनके दरवाजे उत्तराखंड की जनता के लिए आपको बंद कभी नहीं मिलेंगे, आपको खुले मिलेंगे।
उत्तराखंड के बाद अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश के चुनावों की। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने आज अलीगढ़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर BJP को निशाने पर लिया।
तैयारी करके कि माओ को और गर्भवती माँ को क्या खाना दें, कैसे स्वास्थ्य का ध्यान दें, उन योजनाओं पे काम हुआ।
उन्होंने कहा कि डबल इंजन की सरकार ने उत्तर प्रदेश की जनता को धोखा दिया। अखिलेश ने कहा कि यूपी में कानून व्यवस्था बेहद खराब है और इस बार का विधानसभा चुनाव संविधान बचाने का है।
अगर आज भी अलीगढ़ में अगर आप जाएं तो जो लैपटॉप डिस्ट्रीब्यूशन हुआ था तो सबसे ज्यादा पाएंगे कि हमारी बहनों को मिला था, जो आगे की पढ़ाई करने जा रही थी उनको मिला था।
उन्होंने NDTV से बात करते हुए BJP नेताओं की भाषा पर भी सवाल उठाए। अखिलेश ने बात की हमारे सहयोगी रवीश रंजन शुक्ला से।
विशेष योजना महिलाओं को चलाई थी, एम्बुलेंस 10 मेरे साथ में अखिलेश यादव जी हैं, अखिलेश जी से बात करते हैं। अखिलेश जी ये बताइए, अखिलेश जी ये बताइए, आज जयंत चौधरी नहीं दिख रहे हैं आपके साथ में।
कहाँ है माइक? लाओ लगाओ ना। वो अलग कार्यक्रम कर रहे हैं, हम अलग कर रहे हैं। वो आगरा से लेकर के और विधानसभा में कार्यक्रम कर रहे हैं।
अच्छा, जिस तरीके से निजी आरोप लग रहे हैं, चर्बी और गर्मी की बात कर रहे हैं, अमित शाह जी ने ये कहा कि आप अपने चाचा पापा की नहीं सुनते हैं, निजी स्तर पर एकदम आरोप लगना शुरू हो गए, ये राजनीति में होना चाहिए क्या?
नहीं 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 नहीं, आप मुझसे सवाल पूछ करके सब नकारात्मक सवाल आप पूछ रहे हैं। समाजवादी पार्टी की सरकार बनने पर पुरानी पेंशन बहाल होगी, 300 यूनिट घरेलू बिजली माफ होगी। समाजवादी पार्टी ने जिस तरीके से हरदुआगंज में बिजली का कारखाना लगाया, अलीगढ़ में आज हमें एक्सपोर्ट का बड़ा सेंटर बन सकता है। यहाँ के कारीगरों के लिए, यहाँ के कारोबार के लिए अगर रिसर्च इंस्टीट्यूट भी बनानी पड़ी तो समाजवादी सरकार में बनेगी। एक्सपोर्टर्स को क्या मदद कर सकते हैं, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर दें जिससे मदद हो। नीरज जी की बहुत इच्छा थी कि अलीगढ़ में एक स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बने। मैं अलीगढ़ के लोगों को भरोसा दिलाता हूं कि नीरज जी के साहित्य में जो योगदान है, जो उन्होंने हिंदी के लिए काम किया है, कविताओं में जो उन्होंने काम किया है, उसको लेकर के अगर हमें म्यूजियम के साथ साथ स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बनानी पड़ेगी तो आने वाले समय में बनाएंगे।
लेकिन सर, जिस तरीके की भाषा यूज की जा रही है इस चुनाव प्रचार में,
BJP के लोग झांसा, झूठ और इनके जितने बड़े नेता उतना बड़ा झूठ बोल रहे हैं।
ये अखिलेश यादव हैं जो कि कह रहे हैं कि इस स्तर पर अलीगढ़ में आज चूंकि आए हुए हैं तो अलीगढ़ में कह रहे हैं कि हम स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी जो है वो खोलेंगे। अलीगढ़ से अदनान और पवन के साथ रविशंकर शुक्ला, NDTV India.
और अलीगढ़ में ही अखिलेश यादव ने ये भी दावा किया कि समाजवादी पार्टी आरएलडी गठबंधन को 400 सीटें मिलने जा रही है, वहीं बाकी बची हुई 3 सीटें ही विपक्ष को मिलेंगी।
जो जनता का आक्रोश है, गठबंधन को 400 सीटें मिलने जा रही हैं। और इसलिए बता रहा हूं मैं तीन विपक्ष के लिए। आप ही बताइए, जब हाथरस की बेटी के साथ घटना हुई, कोई कल्पना कर सकता है आज के युग में ऐसी घटना हो जाए? और सही समय पर अगर उस बेटी को, बहन को इलाज मिल जाता तो वो आज हमारे आपके बीच में होती, वो अपने लिए खुद लड़ती। लेकिन क्या भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं ने कुछ कहा? इसीलिए मैंने कहा आपसे कि BJP के जितने बड़े नेता हैं उतना बड़ा झूठ बोलते हैं।
तो भले ही अखिलेश यादव इतने आत्मविश्वास के साथ 400 सीटों का दावा कर रहे हों, लेकिन यूपी में कुछ लोग कह रहे हैं कि टूट की कगार पर है समाजवादी पार्टी और अपना दल कमेरावादी का गठबंधन। दरअसल समाजवादी पार्टी और अपना दल कमेरावादी का गठबंधन हुआ था, दोनों के बीच में सीटों का बंटवारा भी हुआ था, लेकिन उनके बीच में बातचीत टूटती हुई नजर आ रही है। अपना दल कमेरावादी से पंकज निरंजन और समाजवादी पार्टी से उदयवीर सिंह इस पूरे मुद्दे पर बात कर रहे हैं। उन्होंने दोनों ही दलों में कुछ सीटों को लेकर लगातार मतभेद सामने आ रहे हैं और इस पर ज्यादा जानकारी हमें दे रहे हैं हमारे सहयोगी अजय सिंह। अजय, लगातार ये खबर आ ही रही थी, 3-4 दिन से इस बात को लेकर के खबरें बन रही थी। उधर पल्लवी पटेल को लेकर भी कुछ साफ नहीं हो रहा, उनकी उम्मीदवारी को लेकर कि वाकई में वो पर्चा भरेंगी कि नहीं। तो अभी स्थिति क्या है दोनों के बीच की?
अभी अंजलि आपको बता दें कि जो अभी मेरी जो बात हुई, सूत्रों से बात हुई, और सूत्र क्या जो उनकी पार्टी के जो प्रदेश के महासचिव हैं उनसे भी मेरी बातचीत हुई, तो ये पता चला कि जो एक मध्यस्थता हो रही थी, उदयवीर सिंह जो है वो अधिकृत थे समाजवादी पार्टी की तरफ से, एमएलसी जो है, और अपना दल कमेरावादी की तरफ से जो है उनके राष्ट्रीय महासचिव पंकज निरंजन अधिकृत थे। ये दोनों लोग आपस में बात कर रहे थे। हमारी जो बातचीत हुई, जो उनसे अभी हमने दिन में भी उनसे बात किया था जब, तो ये पता चला जब उनको कि 5 मिनट वो पिछले 48 घंटे से 5 मिनट की बातें हो रही हैं, लेकिन उस 48 घंटे में भी वो 5 मिनट पूरा नहीं हो पाया। पिछले 72 घंटे से तकरीबन इस तरीके की ये कयास लगाए जा रहे हैं कि शायद उनकी बातचीत होकर के उन मुद्दों पर हल हो जाएगा। सिराथू सीट पर पल्लवी पटेल का नाम का जो अनाउंसमेंट है वो समाजवादी पार्टी ने किया था, लेकिन उनकी बाकी के भी जो 7वें चरण के जो चुनाव होने हैं उसमें जो सीटें हैं, जो इलाहाबाद की है, बनारस की है, जो आपके मिर्जापुर की है, जौनपुर की है, तो ऐसी कुछ सीटों पर भी जो उनसे तय हुआ था उस पर वो लोग फाइनल बात करना चाहते हैं। उनको ये नहीं लगता कि अगर हम सिराथू सीट लड़ते हैं उसके बाद फिर हम कोई बात करें या कुछ हो तो उनको अपने कार्यकर्ताओं के सामने मुंह नहीं दिखा सकते, तो इसलिए ये एक थोड़ा सा वो था, लेकिन उस पर अभी पूरी तरीके से बात नहीं हो पाई। अभी ये पता चला कि उदयवीर सिंह और उनके बीच में जो बातचीत रही थी उस पर भी विराम लग गया है। तो अगर उस पर भी विराम लग गया है और अगर अब बात का रास्ता नहीं होगा तो टूट के कगार पर ये गठबंधन जरूर पहुंच रहा है, जैसा अभी सुनने को आ रहा है। हालांकि अभी भी उम्मीद अखिलेश यादव से बची हुई है अपना दल कमेरावादी को, उसे लगता है कि शायद अखिलेश की बात पहुंचेगी तो कुछ बात बन सकती है, लेकिन फिलहाल अभी बातचीत की जो मध्यस्थता थी, जिस पर एक उम्मीद थी, जो 5 मिनट का जो था, वो वक्त पर विराम लगता नजर आ रहा है। अंजलि।
Thank you, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए। तो बात उत्तर प्रदेश की ही करते हैं। उत्तर प्रदेश में आज हर पार्टी के बड़े नेता रैली और जनसभाएं कर रहे हैं। आज प्रियंका गांधी अलीगढ़ में डोर टू डोर कैंपेन करने के साथ साथ रोड शो भी कर रही हैं। इस दौरान उन्होंने पिछले दिनों से गर्मी निकालने के बयानों पर जो बयानबाजी हो रही है उस पर अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि चुनाव में ये बात नहीं होनी चाहिए, कोई गर्मी निकाल रहा है तो कोई चर्बी निकाल रहा है, तो मैं कह रही हूं कि भर्ती निकालो, बहुत नौजवान बेरोजगार हैं।
हम ये कह रहे हैं कि चुनाव के समय यही बातें होनी चाहिए। अब ये लोग कह रहे हैं कहीं कोई गर्मी निकाल रहा है, कोई गर्मी निकाल रहा है, तो हम कह रहे हैं भर्ती निकलवाओ, है ना। ये नौजवान तमाम पड़े हुए हैं बेरोजगार, भर्तियां पड़ी हुई हैं, 12 लाख खाली पद पड़े हैं सरकार में, किसी ने भरे नहीं।
उधर कल पहली बार विधानसभा चुनाव का पर्चा भरने के बाद गोरखपुर सदर सीट से BJP प्रत्याशी और सूबे के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ अब घर घर प्रचार कर रहे हैं। आज गोरखपुर के रामनगर कॉलोनी समेत कई मोहल्लों में योगी आदित्यनाथ ने घर घर जाकर प्रचार किया और लोगों को BJP के पक्ष में मतदान करने की अपील की। इस दौरान उन्होंने लोगों से कहा कि यूपी में अब हर कोई सुरक्षित महसूस कर रहा है। यूपी की तस्वीर और तकदीर दोनों बदली हैं। उन्होंने ये भी कहा कि पहले पश्चिमी यूपी में अराजकता थी और कारोबारी पलायन करने को मजबूर थे।
पिछली सरकारों ने अपने लिए सोचा था, उन्होंने व्यापक समाज के बारे में नहीं सोचा। वर्ग संघर्ष की स्थिति पैदा करना चाहते थे, दंगा फसाद करना चाहते थे, व्यापारियों को पलायन करने के लिए मजबूर होना पड़ता था। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में क्या अराजकता थी। पूरे उत्तर प्रदेश में न केवल कोरोना जैसी महामारी को नियंत्रित किया गया, बल्कि पलायन जैसी बुराइयों को भी रोक लगा करके जो व्यापारी उत्तर प्रदेश से पलायन कर गए थे, उन्हें वापस उत्तर प्रदेश के अंदर ला करके वे अपना व्यवसाय कर रहे हैं।
उत्तर प्रदेश के बलिया में आज खेल मंत्री उपेंद्र तिवारी ने ऐसी दौड़ लगाई कि लोग हैरान रह गए। दरअसल यूपी के खेल मंत्री उपेंद्र तिवारी को नामांकन भरना था, लेकिन कार्यकर्ताओं ने जगह जगह उनका स्वागत किया। इसके चलते उन्हें देर हो गई। नामांकन के लिए चंद ही मिनट बचे थे और उन्होंने बलिया कलेक्ट्रेट की ओर दौड़ लगा दी और वहां पहुंचकर अपना नामांकन भरा। और अभी ले रहे हैं एक छोटा सा ब्रेक, लेकिन उत्तर प्रदेश चुनावों की खबरें बाकी हैं। हम जानेंगे क्या है यूपी के दिल में।
उत्तर भारत में BJP का चुनाव प्रचार कानून व्यवस्था को लेकर है, तो समाजवादी पार्टी का फोकस रोजगार, बिजली और पेंशन के मुद्दे पर है। पुराने लखनऊ में क्या है लोगों का मूड, ये जानने की कोशिश की है हमारे सहयोगी सौरभ शुक्ला ने।
यूपी में सियासी बिसात बिछ गई है, लगभग टिकट बांटे जा चुके हैं। तमाम राजनीतिक दल प्रयास कर रहे हैं कि लोगों को लुभा लें। BJP का कैंपेन लॉ एंड ऑर्डर तो वो बता रहे हैं, समाजवादी पार्टी को जिन्ना समर्थक, पाकिस्तान समर्थक। उधर समाजवादी पार्टी कह रही है कि वो नफरत की राजनीति नहीं करते, वो राजनीति करना चाहते हैं कि प्रेम की राजनीति हो। हम इस वक्त पुराने लखनऊ में हैं और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि पुराने लखनऊ के दिल में क्या है। अन्नू, क्या करते हैं आप? ये मलाई मक्खन मलाई बेचते हैं।
हम मक्खन मलाई बेचते हैं सर यहाँ।
तो मक्खन मलाई बेचते तो हैं, लेकिन ये बताइए कि इस बार चुनाव में क्या लग रहा है?
चुनाव में अभी तक तो हम लोग भाई उन लोगों से मतलब नहीं, हम लोगों का ज़्यादा खालियत नहीं रखते।
हाँ,
चुनाव में हम लोगों से भाई मतलब कि अब ये पार्टी में अगर कोई आनी भी है तो योगी जी होंगे और कौन आएगा।
योगी जी पसंद है आपको?
बिल्कुल काम उनका बहुत अच्छा लगा, बिल्कुल अच्छा लगा, उन्होंने कुछ कार्य किए।
क्यों? उनका काम अच्छा लगा आपको? आपके रोजगार में बढ़ोतरी हुई, क्या लगा?
रोजगार तो भाई साहब ये अपनी जगह है, घटा बड़ा तो सब में हुआ करता है, लेकिन उनके कार्य अच्छे हैं वो योगी जी के बहुत से काम अच्छे किए उन्होंने, देखा जाए भाई जैसे कि सड़क पे हम लोग जैसे गुंडागर्दी थी ये सब खत्म हो गई बस बिल्कुल अब कुछ नहीं है यार, आदमी आता है प्यार से सामान ले रहा जा रहा।
हाँ, क्या क्या जैसे गुंडागर्दी खत्म हो गई, गुंडागर्दी अब नहीं होती। कमल किशोर, क्या लग रहा है, आप भी सरकार से परेशान हैं, वोट डालने जाएंगे?
वोट डालने तो जाएंगे, लेकिन फिलहाल इस सरकार से तो परेशानी है।
लेकिन इस सरकार से परेशान है क्यों?
जी बिल्कुल। अरे सर, रोज़गार नहीं मिल रहा है, सब परेशान हैं हम लोग। इतनी तैयारियां करो, जो भी परीक्षाएं दो वो तुरंत तुरंत के तुरंत जो है लीक हो जाती हैं।
रोजगार बड़ा मुद्दा,
तैयारी करके आओ, पेपर लीक होता है, दोबारा कराओ, फॉर्म पड़ जाते हैं, अप्लाई हो जाते हैं, लेकिन उसमें कुछ होता ही नहीं। दो दो चार चार पाँच पाँच महीने की तैयारी के बाद भी कुछ नहीं हो पा रहा है।
तैयारी करने के बाद भी तो इस सरकार से आप नाराज हैं,
जी जी बिल्कुल।
पहले चौक ऐसा था कि लोग ढूंढते रहते थे, अब देख लीजिए क्या चौक हो गया है। ये टंडन जी की देन है।
तो आप लालजी टंडन का, तो लालजी टंडन को लेकर आप लोग बहुत खुश हैं।
जी हाँ, बिल्कुल बहुत खुश रहते हैं और ये then उन्हीं की है जो हम लोग सब लोग मक्खन लगा रहे हैं, ये then उन्हीं की है।
अच्छा, तो आप लोग BJP की सरकार से संतुष्ट हैं।
जी हाँ, बिल्कुल 100% संतुष्ट है।
तो रसिया साहब, इतने सालों से हैं आप यहाँ पर, लग रहा है कि इस बार इस सरकार में काम अच्छा हुआ है या मुद्दे क्या हैं?
देखिए, काम अच्छा हुआ है। दूसरी बात, पार्टी कोई अपोजिट है नहीं,
पार्टी अपोजिट नहीं है।
कोई नहीं है, चाहे वो अखिलेश हो, चाहे मायावती हो, चाहे Congress हो।
हाँ,
और दूसरी बात, योगी का काम भी बढ़िया है।
योगी के काम बढ़िया लगा आपको? क्या बढ़िया लगता है उनको?
क्या चीज़ नहीं अच्छा ही है भाई, कम से कम सत्य तो है।
कि हर चीज़ का स्टॉक लेता तो है। अगर पहले जो है जो भी है गाड़ी लड़ाई झगड़ा हो गया, दंगा फसाद हो गया, तो कम से कम गाड़ी फूक दी, कोई हर्जाना नहीं, कोई जुर्माना नहीं किसी के ऊपर, खुलेआम जो है वो हर्जाना ले लेता है नीलाम करके।
अब लेकिन गुंडागर्दी बंद हो गई, मतलब
अब बिल्कुल क्राइम थोड़ा कम हो गया।
फुटपाथ पे बैठे हैं, कमाएंगे तभी शाम को खाना मिलेगा। सरकार चाहे जो भी आएगी, मोदी आएंगे तब भी, योगी आएंगे जो भी, पुलिस वाले आते हैं शाम को जिसकी मर्जी होती गाली देते हैं, कस्टमर आता है जिसको ऊंचा बोलना बोलता है, फिर भी हम लोग अपना कमाते हैं तभी खाने को मिलता है।
आपको किसी सरकार, आपके लिए जिंदगी वैसे ही चल रही है, खुद की मेहनत करके खाना है,
इंटर करके हमारे साल के जब से लमसम 3 साल से हम लोग दौड़ दौड़ के पैर थका करके आज तक हम लोग को भर्ती नहीं मिल पाई है, अभी तक भर्ती नहीं मिली। जितने भी साथ के दौड़ने वाले लड़के थे सब ओवर एज हो गए, सब अपनी अपनी कमाई पे निकल गए हैं जी।
कमाई में निकल गए हैं। तो रोजगार एक मुद्दा है इस चुनाव में आपके लिए,
जो मुद्दा जरूर है हमारे लिए, हम लोग ओवर एज हो गए, या तो उसको घटाए सरकार फिर से पीछे लाए, या तो उसी को डेट बढ़ा के आगे करे, आगे करे।
आगे करें तो आपके ये मुद्दा है। तो आप कितना पढ़े हैं?
इंटर किया हमने जी,
सेना में जाना चाहते थे? किसमें भर्ती होना चाहते थे?
इंडियन सेना मिलिट्री, जीडी का परीक्षा भी दे के आए, लेकिन रिजल्ट कब आएगा कोई पता नहीं है।
मिलिट्री में। देखिए, यहाँ पर पुराने लखनऊ में बात करते हुए दो बातें समझ में आती हैं। पहली बात तो वो लोग हैं जो कानून व्यवस्था से खुश हैं। दूसरी बात, जो लोग हैं, जो युवा हैं, वो नाराज हैं कि रोजगार के अवसर नहीं है। अब जैसे ये भैया को ही देख लीजिए कि सेना में भर्ती होना चाहते थे लेकिन मजबूरी में यहाँ मलाई बेच रहे हैं, रोजगार मिला नहीं, परीक्षा दे चुके हैं, नतीजा आया नहीं अब तक, क्या करेंगे, कब तक घर में बैठे रहेंगे। तो मजबूरी में यहाँ पर आकर मेहनत कर रहे हैं क्योंकि घर वाले कब तक रोटी देते रहेंगे। तो फिलहाल ये हालत है। तो रोजगार एक बड़ा मुद्दा है, लेकिन BJP के फेवर में क्या काम कर रहा है वो है कानून व्यवस्था। सहयोगी राजेश गुप्ता के साथ पुराने लखनऊ में सौरभ शुक्ला, NDTV India.
हमारे सहयोगी रवीश रंजन शुक्ला ने बुलंदशहर में लोगों से बात करके वहां का चुनावी पारा नापने की कोशिश की है। देखिए उनकी ये रिपोर्ट।
मैं इस वक्त बुलंदशहर के बिलसुरी गांव में मौजूद हूं। यह आप देख सकते हैं तमाम सारे बिलसरी गांव के जो लोग हैं वो यहां पर मौजूद हैं और ख़ास तौर पर अनुसूचित समाज के जो लोग हैं उनकी हम राय जानने आए हैं कि आखिर क्या समस्याएं हैं, क्या इस वक्त चुनाव में उनके बीच में चल रहा है। हमने देखा कि 2014 में BJP जीती, 2017 में उत्तर प्रदेश में सरकार बनी, 2019 में फिर सरकार बनी। आप लोगों के समाज का भी एक अहम योगदान रहा है। क्या इस सरकार ने कुछ समस्याओं को दूर किया आपके कि वैसे ही समस्या चल रही है? पिछली बार सिकंदरा।
देखो, अब तो ज़्यादा चर्चा BJP की चल रही है यहाँ तो।
अच्छा, लेकिन आप लोगों का समाज क्या सोचता है, सारे समस्याएं आपकी हल हुई इस सरकार में?
हाँ, समाज सोचने के लिए तो जहाँ जितने हमारे ये लोग हैं ये तो सब बसपा पार्टी में ही है वैसे।
अच्छा,
BJP ने घर घर फ्री कनेक्शन करवाए हैं, कनेक्शन बिजली कनेक्शन गैस के फ्री करवाए। बताओ आज तक अखिलेश ने करवाए हो तो बताओ।
और
गैस 900 भरी जा रही है। सुनो, आपकी बात सही है, बिल्कुल महंगाई बढ़ रही है, बिल्कुल महंगाई बढ़ रही है जी।
हाँ,
जब पीछे से चीज महंगी आई तो आगे महंगी मिलेगी।
ताई जो है अपना रास्ता दिखा रही है बिलसुरी गांव के। हाँ,
हाँ, अय्या मैं 3 दिन गिर गई, इंगे को जाऊँ मेरे के प्लॉट है इंगे को। और निकलने वाले पानी कहाँ जाएगा बताओ, यहाँ से उन्होंने बंद कर दियो। अब नाली हो जा आगे को हो किंगे को हो, जब तो पानी लिख रहे हो।
तो ये और सबसे बड़ी बात है कि जितने भी यहाँ पर अनुसूचित जाति समाज के लोग हैं उनके पास ज़मीन जो है ज़्यादातर लोगों के पास में नहीं है। ये चूल्हा जल रहा है आपके, तो आपको उज्ज्वला योजना के तहत सिलेंडर और वो मिला था कि नहीं?
हाँ। हाँ, गैस मिली।
गैस मिली थी?
हाँ, मिली है।
तो ये चूल्हा फिर क्यों जला रही हैं आप जब गैस मिला है?
फर्क ही पड़ा है सर जी, हम पे भरे ना जाता, गरीब आदमी क्या करें।
अच्छा, भरे नहीं जाते हैं सिलेंडर।
कभी कभी भरवा लें, कभी ना भरवाते हैं।
अच्छा, आप देखिए उज्ज्वला योजना के तहत इनको सिलेंडर चूल्हा मिला है, लेकिन 600 रुपये से एक साल के भीतर सिलेंडर के दाम पहुंच गए 950 रुपये।
देखो भाई।
तो इसी के वजह से जो है अब उस तरीके से सिलेंडर हर महीने आप नहीं भरवा पाती हैं सिलेंडर आता है। तो ये आप देखिए, इसीलिए चूल्हा का जो है इस्तेमाल यहाँ पर हो रहा है। सर अभी तो फीस नहीं लग रही होगी ना तुम्हारी सरकारी स्कूल में? लग रही है? कौन से स्कूल में? सरकारी स्कूल?
श्याम सिंह। हाँ,
अच्छा, कितनी फीस लग रही है आपकी?
महीना 3 महीने के 895 रुपये जा रहे हैं।
अच्छा, ये तो कहा जा रहा है कि लड़कियों की शिक्षा मुफ्त है 12वीं तक।
यहाँ नहीं।
और मजदूर आदमी, अब आप सोचिए 7 लोगों के बच्चों की जो पढ़ाई है वो कैसे हो रही होगी। पहली जो बेटी है अभी जिससे बात हो रही थी, उन्होंने 5वीं के बाद पढ़ाई छोड़ दिया। ये कह रही कि 9वीं में पढ़ रहे हैं, फीस इतनी लग रही है 3 महीने का 800-900 रुपये। एक मजदूर आदमी के लिए आप समझ सकते हैं कि अच्छी खासी रकम होती है। अनुसूचित जाति समाज का जो घर है उसमें मौजूद हूँ। हालात ये हैं कि निकलना भी यहाँ से मुश्किल है और गांव वालों की ये शिकायत है कि तमाम सारी योजनाएं जरूर सरकार ने बनाई हैं उनके लिए, लेकिन उसका लाभ जो है वो इनको नहीं मिल रहा है। बुलंदशहर के बिलसुरी गांव से पवन कुमार तिवारी के साथ रवीश रंजन शुक्ला, NDTV India.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैदराबाद में हैं, जहां उन्होंने स्टैचू ऑफ इक्वालिटी देश को समर्पित किया है।
उत्पन्न कर
संत श्री रामानुजाचार्य की 216 फुट ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ इक्वालिटी का पीएम मोदी ने आज अनावरण किया।
और लोकनाथोपमम नाथम मेदिनी अकामयता।
इस प्रतिमा को 11वीं सदी के
श्री रामचंद्र भगवान
भक्ति शाखा के संत श्री रामानुजाचार्य की याद में बनाया गया है।
राजा होना है ऐसा लोगों ने नहीं चाहा,
इस प्रतिमा को पंचधातु से बनाया गया है।
ये धरती मां चाह रही थी।
वाल्मीकि भगवान कहते हैं व्रत संपन्न है ये रामचंद्र और अप्रदृश्य वैभव रहने वाला है। लोकनाथ उपमम, सारा जगत को पालन करने का शक्ति रहने वाला है। ये समझकर माँ ये भूमि, ये धरती रामचंद्र भगवान को ये मेरा पालक होना है, ऐसा चाहती थी।
तो ये तस्वीर जो हमने आपको दिखाई, ये थी वो मूर्ति जो कि 216 फुट ऊंची प्रतिमा बनाई गई है। इसका नाम है स्टैचू ऑफ इक्वालिटी। आपको बता दें कि ये पंच धातु में बताई गई है और ये बैठी हुई मुद्रा में दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी प्रतिमा है।
यहाँ पर अभी पधार कर रामानुजाचार्य स्वामी जी महाराज की श्रीमूर्ति का अनावरण किए हैं अपना प्रधानमंत्री जी,
पंच धातु यानी कि इसमें चांदी, सोना, तांबा, ब्रास और जिंक, इनको मिला करके एक पंचलोहा बनता है, पंच धातु बनता है, उसकी बनी है मूर्ति।
वैसे ही गुणों से परिपूर्ण है। ये भी व्रत संपन्न है। हमने सुना और देखा,
ये मूर्ति जो आप देख रहे हैं उसका एक कॉपी है जिसके आगे पूजा की गई और इसके बाद जो बड़ी मूर्ति है उसका अनावरण किया गया है।
जब अमेरिका गए थे दशहरा का समय में, वहां पर अपना व्रत नियम के अनुसार 10 दिन भी केवल जलपान करते ही अपना समय को वहां पर दिए थे। यानी धर्म का पालन करने में और अपना वैदिक नियमों को पालन करने में ये कटिबद्ध होते हैं। यहाँ पर जब आए वैदिक कार्यक्रम में भाग लेने के लिए, जो वैदिक स्वरूप से रहना है उसको वो प्रेम से स्वीकार किए हैं। ये भी उनका व्रत निष्ठा को दिखाती है।
तो ये वो तस्वीर है जो हम आपको दिखा रहे हैं इस वक्त हैदराबाद से जो आ रही है, जहां प्रधानमंत्री मोदी मौजूद हैं।
और श्री रामचंद्र भगवान अप्रदृश्य वैभव रहने वाला है, यानी पराक्रम से जो जो काम करना है उसको अवश्य ही करके दिखा सकेंगे।
इस मूर्ति का नाम स्टैचू ऑफ इक्वालिटी भी दिया गया है। 216 फुट ऊंची ये मूर्ति है। 11वीं शताब्दी के भक्ति संत थे श्री रामानुजाचार्य और सोशल रिफॉर्मर थे, संत थे और उन्होंने हमेशा ही एक समानता का जो भाव होता है उसे आगे बढ़ाने की कोशिश की।
हमारे प्रीतम प्रधानी नरेंद्र मोदी जी भी अप्रदृश्य है। पराक्रम से देश को अपनी दुनिया में सबसे आगे और सबसे ऊंचाई में रखने के लिए कटिबद्ध होकर अपनी सेना को महत्व और सार्वभौमत्व दिए हैं।
सभी जाति धर्म के बीच वो चाहते थे कि समानता हो और उन्हीं की इस मूर्ति को इस वक्त उसका अनावरण करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी गए हैं। इसका अनावरण हो गया है, पहले उससे पहले वहां पूजा अर्चना की गई और ये अष्ट धातु की जो मूर्ति है वो वहां पर उसका अनावरण किया गया।
देश में रहने वाले गर्व से मैं भारत हूं,
ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं उस वक्त की है जब अनावरण किया गया, और इस मूर्ति को जिस बेस पे रखा गया है वही 54 फुट ऊंचा है।
मैं हिंदू हूं ऐसा अपने दिल में हाथ रखकर कहने का ताकत ये आने के बाद ही हुआ।
इसको भद्रवेदी कहते हैं जिस पर ये विराजमान है, और उसके ऊपर पंचतोले की, पंच लोहे की, पंच धातु की एक ये मूर्ति आप देख रहे हैं, ये संत रामानुजाचार्य की है।
गर्व से अब सिर उठाकर हम रह सकते हैं। न केवल हम, माँ भारती भी इनका आगमन के बाद ही
इसमें वैदिक डिजिटल लाइब्रेरी और रिसर्च सेंटर भी यहाँ पर खोला जा रहा है।
काश्मीर रूप अपने सिर को उठाकर
अलग अलग फ्लोर उसके लिए बनाए जाएंगे, जिसके अंदर पुराने भारतीय उपनिषदों की प्रतिलिपियां रखी जाएंगी।
मुस्कुराते दर्शन दे रही है। ये इनका अप्रदृश्य शक्ति को दिखाता है।
एक थिएटर बनेगा, एक एजुकेशनल गैलरी भी बनेगी, जहां पर श्री रामानुजाचार्य के कही हुई बातें और उनकी लिखी हुई किताबों को रखा जाएगा।
संसार में अपने देश में रहने वाले हर प्रकार की जनता, चाहे वो कोई भी हो, वो सब मिलकर
दरअसल ये संत रामानुजाचार्य की 1000वीं
सबके साथ और सबका विकास की नारा से
जन्मतिथि है और उसके लिए 12 दिन का एक पूरा जश्न और समारोह हो रहा है।
ये देश को आगे बढ़ा रहे हैं। जैसा रामचंद्र भगवान सबको एक कुटुंब बनाकर।
उसी के दौरान इस मूर्ति का अनावरण किया गया है। आज बसंत पंचमी है। मथुरा और वृंदावन में इस मौके पर जमकर जश्न मनाया जा रहा है। मशहूर बांके बिहारी मंदिर में आज रंगोत्सव का भी आगाज हुआ, जिसकी तस्वीर हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं। बांके बिहारी मंदिर एक बहुत बड़ा नामी गिरामी मंदिर है। कृष्ण भक्तों का बहुत माना हुआ ये मंदिर है, जहां पर पहुंचे थे आज बसंत पंचमी के मौके पर लोग वहां पर, और उन पर आप इस तरह से देख सकते हैं कि रंग की वर्षा की गई। सब वहां रंग में सराबोर नजर आए।